जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे NIOS D.El.Ed से संबंधित दो महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में। दोनों ही अपडेट जो है आपका महत्वपूर्ण होने वाली है। जो भी जो है NIOS कैंडिडेट हैं, इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले सभी साथियों को गुड मॉर्निंग रहेगा हमारे तरफ से। जो भी चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको सही जानकारी जो है मिल सके इस चैनल के माध्यम से। तो सबसे पहले दोस्तों मैंने कल ही जो है एक Twitter हैंडल पर पोस्ट किया था अपने Twitter हैंडल पर। जो भी Twitter हैंडल को अभी तक फॉलो नहीं किए हैं फॉलो कर लीजिएगा। यहाँ पर बहुत सारे ऐसे चीज़ होते हैं जो वीडियो नहीं बना पाता हूँ तो यहाँ पर जो मैं पोस्ट कर देता हूँ। तो ये है दोस्तों Twitter हैंडल, ज़्यादा अभी फॉलोवर नहीं है, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट जो है अभी तक फॉलो नहीं किए हैं Twitter हैंडल, तो फॉलो कर लीजिएगा। NIOS online hub के नाम से ही जो है ये है। कल ही मैंने जो है एक पोस्ट किया था, देख सकते हैं पंद्रह घंटा पहले ही पोस्ट किया था। उसके बाद बहुत सारे यूट्यूब चैनल के चैनलों ने इस संबंध में जो है वीडियो बनाया, ठीक है। साथ में दोस्तों मैं झारखंड में जो छब्बीस हज़ार शिक्षकों की बहाली अभी जो है पोर्टल खुलने वाला है बहुत जल्द सीटेड अभ्यर्थियों के लिए, तो क्या उसमें NIOS D.El.Ed को बाहर कर दिया जाएगा, क्या कुछ जो है सरकार के तरफ से कुछ अपडेट आया है, उसके संबंध में भी बात करेंगे। वीडियो पर अंत तक बने रहेगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैं बात करूँगा, जब से जो है आ, सुप्रीम कोर्ट से जो है आदेश आया है कि आ, जो प्राइमरी की भर्ती में जो है जो NIOS कैंडिडेट हैं उसको नहीं लिया जाएगा फ्रेश रिक्रूटमेंट में, तब से जो है सभी जहाँ जहाँ शिक्षकों की नई नई भर्ती निकल रही है वहाँ पर NIOS के संबंध में जो है लेटर जारी हो रहा है। हाल ही में दोस्तों आप लोगों ने आसाम में भी देखा, आसाम में भी जो है लेटर जारी हुआ है। और यहाँ पर कल के डेट में जो है एटॉमिक एनर्जी एजुकेशन सोसाइटी की ओर से यानी AEES के तरफ से जो भर्ती होती है प्राइमरी की, उसमें NIOS D.El.Ed को जो है लेने से मना कर दिया है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों, दोस्तों देखेंगे ये लेटर वेबसाइट पर है। आप इसमें कहेंगे कि इसमें कुछ मोहर नहीं है, तो मैं आपको वेबसाइट से डाउनलोड करके भी दिखाऊंगा, ठीक है। वीडियो पर अंत तक आप बने रहिएगा। देख लीजिए यहाँ पर एटॉमिक एनर्जी एजुकेशन सोसाइटी, ठीक है, अणुशक्ति नगर मुंबई, ठीक है। और ये इंग्लिश वर्जन में है, ठीक है। इसमें जो NIOS कैंडिडेट हैं, जो बीएड वाले के संदर्भ में, दोनों का जो है लेटर यहाँ पर जारी किया गया है। वीडियो पर अंत तक आप बने रहेगा, सारी चीज़ को मैं विश्लेषण करने वाला हूँ। तो ये है दोस्तों आपका, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए लिखा है कि कृपया प्राथमिक शिक्षक के पद को भरने के लिए ए डबल ई की ए डबल ई एस की भर्ती सूचना संख्या दिया गया है। यहाँ पर देखें, आवेदन आमंत्रित कर, करते समय बीएड उम्मीदवार एनसीटी अधिसूचना अट्ठाईस छः दो हज़ार अठारह के आधार पर आवेदन करने के पात्र थे। हालांकि ऐसी भर्ती प्रक्रिया के लंबित रहने के दौरान माननीय सर्वोच्च न्यायालय के सर्वोच्च न्यायालय ने निम्न अनुसार निर्णय और आदेश पारित किया है। आगे लिखा है कि भारत के माननीय सर्वोच्च न्यायालय के सिविल अपील यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। आगे यहाँ पर देख लीजिए, देवेश शर्मा के मामले में अन्य सिविल अपीलों के साथ ग्यारह आठ दो हज़ार तेईस को को अपने फैसले में एनसीटी द्वारा जारी अधिसूचना दिनांक अट्ठाईस छः दो हज़ार अठारह को रद्द कर दिया गया है। न्यूनतम योग्यता परिणाम स्वरूप बीएड की योग्यता रखने वाले उम्मीदवार प्राथमिक शिक्षक के रूप में नियुक्त के लिए पात्र नहीं है, ठीक है, मतलब प्राइमरी के लिए जो है पात्र नहीं है। साथ में जो 28 तारीख को दोस्तों जो जो है सुप्रीम कोर्ट के तरफ से जो आदेश आया है कि फ्रेश रिक्रूटमेंट में NIOS वाले को नहीं लिया जाएगा। तो यहाँ पर जो है सभी राज्य के द्वारा जो है इस तरह का लेटर जो है जारी किया जा रहा है, जहाँ जहाँ पर नए नए शिक्षकों की भर्ती निकल रही है। देख लीजिए यहाँ पर क्या कुछ लिखा है NIOS D.El.Ed के संदर्भ में। लिखा है कि अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार तेईस के एक एक अन्य निर्णय में भारत के माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने जयवीर सिंह बनाम राज के मामले में सिविल अपील संख्या दिया गया है 2003। फिर आगे लिखा है कि 2022 की एसएलपी संख्या दिया गया है। आगे लिखा है मैं उत्तराखंड और अन्य ने माना है कि open and distance learning ODL mode के माध्यम से national institute of open schooling यानी NIOS द्वारा संचालित प्राथमिक शिक्षा में 18 माह का डिप्लोमा यानी DLED दो साल के नियम सॉरी नियमित डिप्लोमा के बराबर नहीं है। फलस्वरूप DLED प्राथमिक शिक्षक पद पर नियुक्ति के लिए NIOS से प्राप्त योग्यता योग्यता मान्य नहीं है। मतलब जो भी जो है AEES के तरफ से जो भी प्राइमरी की लेवल की वैकेंसी निकलेगी उसमें NIOS के माध्यम से जो भी प्रशिक्षण कराया गया है 18 माह में, वो जो है इसमें योग्य नहीं है, उसके संबंध में लेटर जो है जारी किया गया है। आगे लिखा है कि उपरोक्त निर्णय के फल परिणाम फलस्वरूप AEES में समक्ष प्राधिकार प्राधिकारी ने निर्णय लिया है कि जिन उम्मीदवारों के पास बीएड की योग्यता और 18 माह का DLED यानी OLD मोड के माध्यम से NIOS द्वारा संचालित पाठ्यक्रम को ई डबल एस में प्राथमिक शिक्षक के पद पर नियुक्ति के लिए विचार नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो ये तर, दोस्तों जारी किया गया है।
एटॉमिक एनर्जी एजुकेशन सोसाइटी की ओर से, ठीक है। और ये लेटर मैंने कल ही जो है जो है पोस्ट किया था, देख सकते हैं पंद्रह घंटा पहले, ठीक है, पोस्ट किया था। अब मैं लेके चलता हूँ इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर कि आप इसे कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जो है इस वेबसाइट पर आ जाना है A double E A double E S gov dot in पर, और यहाँ पर आप ये ऑफिशियल वेबसाइट है इसका, ठीक है। जैसे इस पर आएंगे दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिए सबसे ऊपर में जो है एक लेटर है, दस तारीख के डेट में आपको दिख रहा है, amendment to the education qualification of PRT post in recruitment notice number A double E S oblique zero one oblique two thousand twenty two, ठीक है। तो यहाँ पर इस नोटिस को आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं। मैं डाउनलोड करके भी आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। देखिए ये डाउनलोड मेरा ऑलरेडी है, ठीक है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड होके आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर बात करेंगे दोस्तों जो भी झारखंड के कैंडिडेट हैं, क्योंकि वहाँ पर भी जो है छब्बीस हज़ार की वैकेंसीज आई है, उसके संबंध में बात करें। अगर दोस्तों देखा जाए तो एनसीटी के वेबसाइट में अभी तक जो सुप्रीम कोर्ट के तरफ से जो जो फैसला सुनाया गया है कि NIOS को फ्रेश रिक्रूटमेंट में नहीं लिया जाएगा, एनसीटी के तरफ से कोई भी ऐसा जो है अब तक मतलब अपडेट नहीं किया गया है। तो हमें जो है आशा और पूरा विश्वास है दोस्तों कि NIOS D.El.Ed का जो है आ, मतलब NIOS D.El.Ed को जो है जीत मिलेगी फिर से, चाहे न्याय प्रक्रिया हो या जो भी हो, ये दोस्तों मिलेगा, क्योंकि इस सरकार का ही दोष है इसमें, जितने भी कैंडिडेट के हैं उसका कोई दोष नहीं है, ठीक है। अगर चार साल पाँच साल के बाद अगर कोई आपके कोर्स को अनवैलिड कर दे और सरकार ने ही इस कोर्स को कराया है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं दोस्तों एक पॉजिटिव खबर है। साथ में आप लोगों ने देखा है कि पीएमओ ऑफिस तक जो है NIOS D.El.Ed का मामला जो है पहुंच गया है। तो जो भी साथी जो सुप्रीम कोर्ट की ओर रुख कर रहे हैं उनका सहयोग करें। कल जो है छत्तीसगढ़ साथी ने जो है फिफ्टी थाउजेंड के आसपास में जो है जो राय बारले सर हैं वहाँ के, उनके द्वारा जो है सहयोग किया गया है उनके टीम के द्वारा। मैं चाहूँगा कि उन्हें लाइव लाया जाएगा। और दोस्तों झारखंड में जो छब्बीस हज़ार शिक्षकों की जो इसमें भर्ती होने वाली है, ठीक है, छब्बीस हज़ार भर्ती होने वाली है इसमें, तो 2016 और 2013 जो जेटेट पास हैं उनका जो है एग्ज़ाम होने था 12 तारीख को, यानी कल होने वाला था एग्ज़ाम, पोस्टपोन कर दिया गया है क्योंकि झारखंड हाईकोर्ट के तरफ से आदेश आया है कि वहाँ जो 2016 के बाद जो है कोई भी टेट का आयोजन नहीं किया गया है, तो सीटेट के पक्ष में फैसला आया है और उसका जो है बहुत जल्द जो है यहाँ पर लिंक जो है ओपन होने वाला है। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, बहुत जल्द यहाँ पर ओपन होगा। तो बहुत सारे साथी का comment आ रहा था क्या जो छब्बीस हज़ार शिक्षक बहाली में जो हम लोग के पक्ष में फैसला आया सीटेट अभ्यर्थियों को क्या यहाँ पर मौका दिया जाएगा NIOS D.El.Ed को या नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो बहुत जल्द मैं जो NIOS का जो टीम है झारखंड से उनको भी जो है बहुत जल्द चैनल पर लाने वाला हूँ, तो आप लोग जो है चैनल पर जुड़े रहिएगा, ठीक है। सरकार के तरफ से कुछ ना कुछ ज़रूर वहाँ पर से भी नोटिस आएगी, क्योंकि यहाँ पर सीटेड वालों के लिए जो है लिंक जो है ओपन किया जा रहा है, जो भी सीटेट पास कैंडिडेट हैं, ठीक है। तो इस बड़ी वीडियो में दोस्तों इतना ही। आगे की जो भी महत्वपूर्ण अपडेट होगी आप लोग को हम देने का प्रयास करेंगे। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।